अलो परेंस असलाम अलेकूम आज हम अंडा पकोड़ी बनाएंगे और उसके साथ एक छोट असा मिनी बिलोग भी देने वाली हूँ मैं आपको छोट असा एक मिनी बिलोग यानि कि मैं अपनी हर चोटी बड़ी खुशी आपके साथ शेयर करती हूँ तो यहां पर मैं आई हू पर दावत में तो यहां पर दावत है रात की और हमें पता नहीं था कि यहां पर आज के दिन शबबादी है और आज के दिन हमारी बेट जो बहन जाए उसके लड़के का कि कभी दिन रख दिया था तो पहुत ज़्यादा समिस्टेख हो गए थी तो यहां चोटे बच्चे यह मेरे बहन का लड़का है जिनका इंतिगाल हो गया यानि कि चोटी बहन की बेटियां है और देखे दोनों ननी परियां खेल रही हैं खा रही है और यह रुकसार की बेटी है और जो आप देख रहे हैं बिलू कपड़ए में इसकी शादी होने वाली एक छोटा सा ब्लॉ विए और जवी मेरतार से रुकसार कुताब जानती ही हो यह भी मेरी पहने है और आज नाफिय का मेंने हैरिस्टाइल कुद कराता तो बताएं किसा लग रहे है ना शीचालेका है अनाफिय का है घरिष्टाइल अनवार पीछे से मेरी पहन ठीखा रही है दो ब्छर और अपनी चोटी सी ननी सी परी को लेकर यह रुकसार की बेटी है तो यह है मेरी बाजी के लड़का यह नहीं आतिव से चोटा इनका नाम है आरिश तो अभी पढ़ाई कर रहे हैं और फिजा का आउटफिट देख सकते हैं आप फाइनली नाफिया कभी आउटफिट आप देख और यहां और फोट शूट चल रहा है बाहर खाना चल रहा है तो बहुत बहुत सब बेठे वे हैं और अंदर की साइट में लेकर आगया वह केमरा तो देखिए पहनों ही है रिसालत रुकसार इनके पास कड़ी है और यहां आहिल यह आहिले हैं यानिया कि फरहान अफशा है नाफिया है रहा जाब ही है और यहां, यहां और मेरी मेरी हैं तो इनको आप मेरे काणा लुआ कारी जाखिए ङघंज का रहे हैं यह काणा का था वह हैं आगया हमने खानाब इनको नहीं ओने लिक्त動画 बल काराएère तीनों बेहने ये मेरी और ये बेहनों ही है तो अपने साली के साथ फोटो की चवा रहे हैं ये सारी साली आई चार बेहने मेरी तो देख सकते हैं माशाला से ये मेरी बेहन का लगा यानि आतिफ से छोटा ये बेहनों ही है यानि आतिफ के डेड़ी तो ये आतिफ के डेड़ी जनकी बेटी का आज हकीका है तो याँ पूरा आफटीटिंट का देख सकते हैं माशाइलला और देखिए यह आतिव की सुस्राल से समान आया जिसको बोलते हैं हमारे पर हकिके में चपी के दें या फिर चोचक के सकते हम कुछ भी बोल सकते हैं तो यहां पर हमारी बहन की जो स पीलेट में जब भी यहां पकरे का भी है लेकिन मैं देखा हैं मुझे क्या क्वाना है तो गभी करना वे तो और यहां पर देखिये लाद हैं लेकिन मैं उखना हैं बढ़े लेकिन थोड़ा दूवी पर रखा है तो मैं सोच थी इजान से मंगा लूँ लेकिन फिर में छोड़ा चोड़ा चोड़ा ऐसी खा लेती हूं कि अ देकल से थाम देखने आए बाजी क्या कहा लियो मेरे हजबन घजा एकाना खा चुके हैं लेकिन वो मारा वैण यह जाने के न L Almostya कआर है तो मैंने से खाना कुषिया थूदा बाजी कोर्मा ने काल लिया है थोड़ा सा निकाला हैे थोड़े थी रखिए रोटी वासी सब खाएंगे रुकसार और मौसीन या निकेंस के हैस्बेंड है यह मौसीन यह भी खाना खा रहे हैं थोड़ा लेट आए थे तरी खाना खा रहे है क्योंकि आज सब को भी सबको बताएं यह शब रात वाले दिन यह थोड़ा दिन हमारा गलत रखिया था यह भी मेरी बेहन है जाने के लिए टाइम जादा हो रहा है शब एक अदर भी पढ़नी है जाकर तैयारी भी करनी है तो ही सोचरी ममा जाते जाते थोड़ा सा मौनी से प्यार कर लेते हैं तो मैंने ठीक है फूट और शूट करा लो और थोड़ी सी वीडियो बना रही है ही मौनी के साथ बस हमें जाना है अब निकलना है बहुत जादा लेट हो चुके हैं तो हम यहां से निकल चुके हैं हमने ओला बूक कर दी है और इसमें बेट चुके हैं फाइनली घर के निकल चुके हैं तो देख सकते हैं नाफिया एंजोई करें बहार बिल्डो वाली सीट पर बेटकर फैज भी ब तो आलू को हमें 50% कूक करना है फिर तो दो चोटा ले ले घर तो अंडे के साइस का ही कट नहीं अभर मेरे ऊपर और आपके अलू थोड़ा बड़ा हो रहा तो कोई नहीं क्योंकि याम अचले को बीस सेंटर में तर तो इसके अंदर एक उप पर और एक नीचा यानिके बीच में रखेंगे अपने अंडा और उपर नीचे रखेंगे आलू तो आलू जैसे मैंने बता है 50% कुक हैं पूरे 100% कुक मैंने नहीं करें हैं और कच्छी आलू से भी नहीं बनारी हूं क्योंकि हमें पके आलू लेरी हूं 50% कुक है अब इसी तरह हम अंडे को कट हैं यानिके ही नहीं तो मैं यहां पर चुरी से ही कट कर रही हूं यानिके बिल्कूल सेंटर में कट करूंगी चोटा बड़ा वही साबी नहीं दिछाए लेकिन यह फिर भी आप हिसाब से काटें बहुत अराम से कट जाएगा कोई समय दिक्त वाली बात मैं जिसके पास प् कोशिश करूँगी पत्ले पत्ले यानि के ज्यादा पत्ले भी नहीं होने ची ज्यादा मोटे भी नहीं पीस कट कर लेने तो आप देख सकते हैं मेरे एक अंडे में से यहां पर 4-5 पीस कट होगे जो साइटो का है वो हम नहीं डालेंगे अंडे का ज क्योंकि उसकी अंड पको यहां बादी पॉडर के लिए रखा हैं मैंने बादी पौडर के लिये रखा है मैंने बादी बोड़ के लिए राव पाव तीश्पून एपने हिसाफ से रख सकते हैं कम जाएदा यहाँ हारी मिर्चे जो पर वाली का भी यूज करेंगे तो देखीं हाँ पर मेंने 145 टीस्पून ये कुटीवी मिर्चे हैं यह मैंने पहले सी कूट के रख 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 रखें रमजानों के लिए एक बोल भर कर अभी इस सब चीजों का अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी आप पानी डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके तो हमें ने डेड़ कप बैसन लिया है और एक कप लेरी पानी तो रही यहां पर में पूरा एक कप पानी डाल रहे हूं और विसकी कंडिस्टी देखेंगे किस तरह की हो जाएगी तो यहां पर हमें बिल्कुल पतला नहीं रखना है आप पानी अपनी हिसाब से डाल सकते हैं कम जादा अगर आपका जिस कप से मैंशमेंट कर रहे हैं आप यहां इसका कोई हिसाब नहीं मैंशमेंट का क्योंकि यहां पर हमारा पेसन बज जाता है तो हम इसके अंदर नॉर्मल पकोड़ी भी बना कर खा सकते हैं तो इसकी देखते हैं कितनी ठीकने से तो हम इतना ही चाहिए जादा पतला बिल्कुल लिक्विट की तरह कि वरना हमारी पक सब्सक्राइब आपने अंडे की ही पकोड़ी में तो बीच में रहेंगा नडा और आपने नीचे रहेंगे हमारे आलू अबज़ाइब कर लेंगे खुब अच्छे से कोटिंग हो जाएगी और जो हमारा अंडा है और आलू है पूरा कवर हो जाएए तो इसकी कोटिंग कर लेंहें तो हमें ती दालते हैं थोड़ी मोती एक रते страх बनता है ठोपाइक है ठोडलोटे भी लगते हैं थोड़ी का रीरा सब्रहें ही पराली अभी तो ऑफिटी है मैं चाहिए बना टाम ऑए तो आपके साथ शेयर भी कर लेती हूँ और मुझे एक चोटा सा बिलोग भी तो देना था तो बिलोग कैसा लगा तो पिलिस कमेंट करके ज़रूर बताए मैं अपनी फैमिली से मिलवाती रहती हूँ बहुत जल्द मेरी बेहन की शादी है यानि के ईद के बाद अपशा की शादी है और मैंने आपको तिखाया भी था बिलोग में अपशा को तो उसकी शादी है और उसका भी में बिलोग आपको देने वाली हूँ हल्दी, महंदी तो बराब तक का मैं आपको दिखाने वाली हूँ आप में आपको अपनी फैमिली समझती है इसलिए आपके साथ हर खुशी में आपके साथ शेयर करती रहती हूँ कि हमारे अम्मी बाबू नहीं है हम बेहने ही मिलके इसकी शादी करेंगे और यह हमारे पास ही रहती है तो देखिए हमारे अंडे की पोकोड़ी बनकर तयार हो कर शकुँट कर दे तो तो मांशलznा है अन्डे की पोकोड़ी है को इसे केच्प के साथ भी ले सकते हैं आप इसे घ्रीम या फुर रेड वी या फिर इसे आपको सही लग हमारे अंडाय की तर्व displaking को इसको अप kटकर वह दिखा सकते हं किमेर के इससलिए के ज्ड़ एसज आपने मेरे चैनल सस्क्राइब नहीं गया तो सस्क्राइब कर लीजी क्योंकि बहुत चल्ड मिलने वाला है आपको फिर से निशा की बेहन का व्लोग फिर मिलेंगे नेक्ट वीडियो में लाफीज